आज भी बेंगलुरु में रोड शो करेंगे प्रधानमंत्री मोदी। लगातार कांग्रेस पर निशाना साध रहे हैं प्रधानमंत्री। कांग्रेस को बताया करप्शन और आतंकवाद के सामने घुटने टेकने वाली पार्टी। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर बोले सीएम हिमंता बिस्वा शर्मा, कहा मुस्लिम बेटियों को डॉक्टर इंजीनियर बनाना है, बच्चा पैदा करने की मशीन नहीं। sonia gandhi ने हुबली में जनसभा को किया संबोधित, BJP पर बोला हमला, लूट और झूठ की साथ नफरत का माहौल बनाने का आरोप लगाया। भ्रष्टाचार रेट कार्ड वाले विज्ञापन पर फंसी कांग्रेस, चुनाव आयोग ने नोटिस भेजा, आज शाम 7 बजे तक मांगा जवाब। गहलोत बोले धार्मिक आधार पर बात करने वालों के प्रचार पर रोक लगे। बजरंग बली पर मचे घमासान पर उद्धव ठाकरे की एंट्री, बोले बजरंग दल पर पाबंदी लगने से इतनी परेशानी क्यों, BJP को खत्म करने की कही थी बात। मणिपुर में हिंसा ने ली 54 लोगों की जान, कई लोगों ने किया पलायन। लमका गांव में सेना पर हुआ पथराव। पहलवानों के प्रदर्शन को किसान संघ का समर्थन, आज किसान करेंगे प्रदर्शन। ब्रजभूषण बोले मैं जूनियर बच्चों के लिए लड़ रहा हूं। राजौरी में सेना का ऑपरेशन त्रिनेत्र अब भी जारी, कल सेना ने एक आतंकी को किया ढेर, कई हथियार बरामद किए। टिल्लू ताजपुरिया की हत्या के बाद आरोपियों को दूसरे जेल में किया गया शिफ्ट, गैंगवॉर की आशंका के चलते लिया गया फैसला। और अब देखते हैं राजनीति के टॉप 9 बड़ी खबरें। कर्नाटक के चिक्कोडी में गृहमंत्री अमित शाह ने कांग्रेस को घेरा, बोले ना कांग्रेस जीतेगी ना लिंगायत का रिजर्वेशन कम होगा। कर्नाटक के उडुपी में यूपी सीएम ने किया रोड शो, बजरंग दल पर बैन लगाने के वादे पर कांग्रेस को घेरा, कहा बैन की बात करना हिंदू आस्था से खिलवाड़ है। कर्नाटक चुनाव में बजरंग बली के बाद टीपू सुल्तान की एंट्री, असम सीएम ने सिद्धारमैया और डीके शिवकुमार को बताया टीपू सुल्तान का वंशज। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर का कांग्रेस पर हमला, बोले वोट बैंक और तुष्टिकरण की राजनीति के लिए किसी भी स्तर तक गिर सकती है कांग्रेस। कर्नाटक के बेलगावी में राहुल गांधी का प्रधानमंत्री पर हमला, बोले पीएम आतंकवाद की बात करते हैं लेकिन मैंने आतंकवाद को भुगता है। कर्नाटक में पीएम के रोड शो पर बोली मीरा कुमार, कहा रोड शो का नहीं होगा कोई असर, कर्नाटक में चल रही है कांग्रेस की आंधी। राजस्थान सीएम अशोक गहलोत ने प्रधानमंत्री मोदी के प्रचार पर रोक लगाने की मांग की, कहा धार्मिक आधार पर चुनाव प्रचार कर रहे प्रधानमंत्री, चुनाव आयोग संज्ञान ले। संयुक्त किसान मोर्चा ने किया राष्ट्रव्यापी विरोध प्रदर्शन का आह्वान, बीजेपी सांसद ब्रजभूषण शरण की गिरफ्तारी की मांग। 2024 चुनाव से पहले विपक्ष को एकजुट करने में जुटे नीतीश कुमार, 9 मई को नवीन पटनायक से कर सकते हैं मुलाकात। राजनीति की खबरों के बाद अब आपको दिखाते हैं राज्यों की टॉप 9 बड़ी खबरें।
मणिपुर में हिंसा के बाद आज होने वाली नीट यूजी की प्रवेश परीक्षा स्थगित, जल्द होगा नई तारीखों का ऐलान। दिल्ली के हुक्का बार में दिन दहाड़े फायरिंग, नाबालिग की गोली मारकर हत्या, पुलिस ने एक आरोपी की पहचान की। झारखंड के गढ़वा में महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म, पुलिस ने 6 आरोपियों को गिरफ्तार किया। मेरठ में शराब तस्कर और पुलिस के बीच मुठभेड़, भारी मात्रा में अवैध शराब बरामद, निकाय चुनाव में होना था इस्तेमाल। मऊ में मिट्टी की दीवार गिरने से 2 बच्चों की मौत, एक बच्चे का अस्पताल में इलाज जारी। सासाराम में नहर में मिले नोट, नहर से नोट निकालते देखे लोग, पुलिस ने मौके पर पहुंचकर भीड़ को खदेड़ा। बिहार के वैशाली में भीषण सड़क हादसा, 2 गाड़ियों के बीच जोरदार टक्कर, हादसे में 5 लोगों की मौत। इंदौर में कार और बस के बीच टक्कर, हादसे में 10 से ज्यादा लोग घायल, घायलों का अस्पताल में इलाज चल रहा है। दिल्ली में खड़े ट्रक में लगी आग, ड्राइवर ने कूदकर बचाई जान, फायर ब्रिगेड की 2 गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। और अब आपको दिखाते हैं क्राइम से जुड़ी टॉप 9 बड़ी खबरें। जयपुर में ड्रग्स के खिलाफ पुलिस का एक्शन, 11 किलो ड्रग्स समेत एक तस्कर गिरफ्तार, करीब 55 करोड़ बताई जा रही है ड्रग्स की कीमत। यूपी के बांदा में पुलिस ने अवैध हथियार फैक्ट्री पर छापा मारा, भारी मात्रा में अवैध हथियार बरामद, 3 आरोपियों को गिरफ्तार किया। बिहार के बेतिया में बदमाशों ने एक बार फिर की लूटपाट, 2 लोगों से लूटे 50,000 रुपए, पुलिस कर रही है अपराधियों की तलाश। यूपी के प्रतापगढ़ में पति ने पत्नी पर पेट्रोल डालकर आग लगाई, बुरी तरह से झुलसी महिला, आरोपी पति फरार। मेरठ में वन विभाग का अधिकारी रिश्वत लेते गिरफ्तार, एंटी करप्शन टीम ने कार्रवाई की। बिहार के जमुई में फांसी के फंदे से लटका मिला महिला का शव, परिजनों ने जताई हत्या की आशंका, ससुराल वालों पर लगाया आरोप। राजस्थान के अलवर में नाबालिग से दुष्कर्म का आरोपी गिरफ्तार, दुष्कर्म के बाद भी की बच्ची की हत्या। राजस्थान के सीकर से लूटपाट करने वाला आरोपी गिरफ्तार, आरोपी तक मारपीट और लूटपाट के मामले में दर्ज हैं 26 से ज्यादा मामले। राजस्थान के हनुमानगढ़ में बच्ची का अपहरण, पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार, बच्ची को भी किया बरामद। और अब विदेश की वो बड़ी खबरें जो सुर्खियों में बनी हुई हैं, देखिए टॉप 9 बड़ी खबरें। अमेरिका के टेक्सास के मॉल के बाहर फायरिंग, कई लोगों के घायल होने की खबर, आरोपी की मौत। किंग चार्ल्स को करना पड़ा विरोध का सामना, कुछ लोगों ने राजा मानने से इनकार किया। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री से मुलाकात की, कतर के अमीर से भी मिले। किंग चार्ल्स के ताजपोशी में शामिल होने पहुंचे थे सभी लोग। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन के विदेश मंत्री इस्लामाबाद में करेंगे बैठक, 2 दिनों के पाकिस्तान दौरे पर हैं चीन के विदेश मंत्री। बखमुत में जंग को लेकर यूक्रेन का दावा, रूस पर लगाया वैगनर लड़ाके भेजने का आरोप। राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने कीव में बहरीन के विदेश मंत्री से मुलाकात की, ज़ेलेंस्की ने बहरीन के समर्थन में आभार जताया।
रूस के रक्षा मंत्री शोइगु ने किया सैनिकों और उपकरणों का निरीक्षण, कहा युद्ध के लिए सैनिकों को मिले पर्याप्त हथियार। इजरायल में न्यायिक व्यवस्था को लेकर फिर सड़कों पर उतरे लोग, सरकार के विरोध में किया प्रदर्शन। कांगो में बारिश और बाढ़ से तबाही, बाढ़ की वजह से 200 से ज्यादा लोगों की मौत। और अब देखते हैं खेल जगत की बड़ी खबरें, देखते हैं टॉप 9 बड़ी खबरें। आईपीएल 2023 में आज सुपर संडे खेले जाएंगे दो मुकाबले। पहले मैच में लखनऊ और गुजरात के बीच भिड़ंत, दूसरा मैच में हैदराबाद से भिड़ेगी राजस्थान की टीम। कल खेले गए मैच में दिल्ली ने बेंगलोर को हराया। 182 रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी दिल्ली की टीम ने 7 विकेट से जीता मुकाबला। चेन्नई सुपर किंग्स ने मुंबई की टीम को दी मात, चेन्नई ने 18वें ओवर में 6 विकेट से जीत लिया मुकाबला। आईपीएल में पर्पल कैप की रेस में चेन्नई के तुषार देशपांडे टॉप पर, 11 मैचों में 19 विकेट लिए। आईपीएल में ऑरेंज कैप की रेस में बेंगलोर के फाफ डुप्लेसी पर का कब्जा, इस सीजन में अब तक बना लिए हैं 511 रन। गुजरात टाइटंस को लगा बड़ा झटका, आईपीएल 2023 को बीच में छोड़कर स्वदेश लौटे जोशुआ लिटिल, बांग्लादेश के खिलाफ वनडे सीरीज खेलने के लिए पहुंचे। आईपीएल के बाद डब्ल्यूटीसी फाइनल से भी बाहर हो गए हैं केएल राहुल, आरसीबी के खिलाफ मैच के दौरान चोटिल हुए थे, अब पैर की होगी सर्जरी। आज खेला जाएगा पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच पांचवां ओडीआई मैच, कराची में होगा मुकाबला, पाकिस्तान सीरीज में 4-0 से आगे। एशियन वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में भारत की बिंदिया रानी ने जीता सिल्वर मेडल, 55 किलोग्राम भार वर्ग में जीता रजत पदक।
Zee News.